गुजरात के मोरबी में रविवार शाम को मच्छू नदी पर बना केबल पुल टूटने से एक बड़ा हादसा हो गया है। इस घटना के दौरान पुल के ऊपर खड़े कई लोग नदी में गिर गए हैं। बताया जा रहा है यहाँ करीब 300 से 400 लोग इस पुल के ऊपर खड़े हुए थे। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस और प्रशासन की टीम मौके पर पहुंच गई और रेस्क्यू ऑपरेशन युद्ध स्तर पर शुरू कर दिया गया था। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें भी जल्द मौके पर पहुंची। बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त सैकड़ों की तादाद में लोग पुल पर मौजूद थे। रेस्क्यू टीमों ने कई लोगों को नदी से निकालकर अस्पताल भेज दिया है। वहीं अन्य लोगों की तलाश भी जारी है। सभी लोगों को जल्द से जल्द नदी से बाहर निकालने की कोशिशें की जा रही हैं। रविवार को छुट्टी का दिन होने के चलते यहां पर काफी भीड़ थी। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने हादसे पर दुख जताते हुए मृतकों के परिवार के लिए 4-4 लाख रुपए और घायलों को 50-50 हजार रुपए देने का ऐलान किया है। ये पुल करीब 100 साल पुराना बताया जा रहा है और कुछ दिन पहले ही इसकी मरम्मत कराई गई थी। मरम्मत के बाद 5 दिन पहले ही इसे आम जनता के लिए फिर से खोला गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घटना पर दुख जताते हुए गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल से जानकारी मांगी और हर संभव मदद का भरोसा दिया है। उन्होंने मृतकों के परिवारों के लिए 2-2 लाख रुपए और घायलों को 50,000 आर्थिक मदद देने की घोषणा भी की है।